हेलो एविवन कैसे आप सब आप सभी का करियर सक्सस की यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से वेलकम है 10th past students जो काफी देर से वेट कर रहे थे कोई fresh recruitment एनौस नहीं किया जा रहा स्टेट में भी और all इंडिया लेवल पे SSE की तरफ से MTS recruitment multi tasking staff 2023 recruitment एनौस हो चुका है आप सबके लिए वीडियो आपके लिए है इस पूरे वीडियो में हम discuss करेंगे कि आप कौन-कौन इस recruitment का हिस्सा बन सकता है कौन-कौन लोग form बर सकते हैं form कब तक बर सकते हैं age क्या है syllabus क्या है paper कब होगा eligibility क्या है qualification क्या है 5-6 जुलाई से निया batch start किया जा रहा है अभी 12 बजे का batch available है 4-5 दिन में इसकी seats close हो जाएंगी आप join कर सकते हैं call कर सकते हैं चाहे आपका JKPSI upcoming exam है SSC bank JKSSB कोई भी paper है आप join कर सकते हैं facilities सब भी आपके लिए available है call कर सकते हैं 9419145317 पर या visit कर एड्रेस आपके सामने है career success opposite science college के नारवर जमू इसी के साथ इस पूरे recruitment में क्या-क्या चीजे आई हैं क्या-क्या इसमें details है सारे discuss करते हैं सबसे मेले बात करते हैं इस recruitment का नाम क्या है तो इस recruitment का नाम है SSC MTS multitasking non-technical में भी आया है यह जिसमें 2023 में vacances आई है इस बाद पूरा exam pattern change हो चुका है form भरने की जो date है वो है 30 June 2023 से 21 July 2023 तक आप सभी के लिए उसके बाद जो आपका इसका exam conduct किया जाएगा online paper होगा September के महीने में यानि की दोड़ाई मेने का आपके बास time है और इसका syllabus भी limited है तो आप रहाम से दोड़ाई मेने में syllabus cover कर सकते हैं इसके लावा अब बात करते हैं vacancies कितनी है तो आप यह total करेंगे तो around 1500 के आसपास vacancies बनती है उसके बाद आपके लिए age क्या है qualification क्या है यह सारी चीज़े अभी हम discuss करेंगे notification काफी बड़ा है तो 74 pages का notification है age limit का जो cut off date रखा गया है वो है एक अगस्त 2023 यानि कि जो आपकी age limit है इसमें दो post आई है जो आपका MTS के लिए है उसके लिए 18-25 साल और जो दूसरी post आई है 18-27 साल अब date of birth आपकी कब से कब होनी चाहिए कब से नहीं होनी चाहिए वो भी द date of birth दो अगस्त 1990 से पहले नहीं होना चाहिए और एक अगस्त 2005 के बाद में नहीं होना चाहिए ऐसे ही आप देख सकते हैं आगे भी तो next इसके बाद चलते हैं category के लिए relaxation है SC, ST, OBC ये सारा आप देख सकते हैं अपने लेवल पे पुरा notification भी डाउनलोड करिए आप निश्टे description में लिक दिया है इसके लावा अब इसमें exam pattern सारा change हो चुका है और इसमें क्या क्या चीज़ें आपके लिए आई हैं हर एक चीज द basis पे recruitment है तो आपकी metric पास होनी चाहिए वो आप देख सकते हैं फॉर्म भरने की जो इसमें eligibility रखी गई है एक अगस्ट दो जाते है तो उसके according अगर आप देखें cut off date है आपकी एक अगस्ट दो जाते है इससे पहले पहले अगर आपका जल्ट आ जाता है तो यह दिन यू आर इलिजिबल उसके बाद exam pattern पे चलते हैं सिधा form कैसे भरना है सिधा SSC की website सर्च करिए आपको वहाँ online application के details मिल जाएंगी form भरने की fees है सिर्फ 100 रुपे girls के यह बिल्कुल free of cost है अब बात करते हैं इसका exam pattern center जो है examination का वो पूरे all India बनता है तो आपको center की attention नहीं online paper conduct किया जाएगा इसका इसके लावा जो नया exam pattern आया है सबसे important चीज़ वही है discuss करने वाली लीजिए आपके सामने शायद आप देख पा रहे होंगे scheme of examination इसमें क्या र अभ्यान से देखते हैं इसको आपका paper divided है दो session में session 1 और session 2 यह एक ही दिन में होंगे दोनों पहला जो session है इसमें math और reasoning आएगा 20 question math के reasoning के 20 total marks start start या नहीं कि 60 marks for math and 60 for reasoning एक question 3 number का और total minus 45 जैसी session 1 over हुआ 45 minutes immediately start हो जाएगा session 2 इसमें GS और English की weightage बढ़ा दी गई है GS आपका 25 questions 75 marks और English भी 25 questions 75 marks यानि math reasoning से भी ज्यादा है इसकी weightage उसके बाद time कितना है 45 minutes अब जो आपका exam conduct होगा वो एक ही दिन में होगा आप देख सकते है session 1 and session 2 उसके बाद यह ऐसा नहीं कि आपने session 1 दिया session 2 नहीं दिया वो disqualified माना जाएगा उसके बाद objective type question आएगे negative marking के लिए बहुत important चीज़ इसमें mention है देखिए यहाँ पर math or reasoning जो कि session 1 में होना था उसके लिए there is no negative marking negative marking होगी एक number की one mark की सिर्फ session 2 में तो इसका धियान दखिएगा उसके बाद फिर आपके answer की आजाएगी syllabus आप देख सकते हो math का सारा वही है arithmetic and all उसके बाद reasoning की अगर हम बात करें जो अपने normal topics होते हैं सारे वही English और general awareness सारा आपके सामने as it is तो कहने का मतलब अगर आप अभी भी सर्च कर रहे हैं ढूंड रहे हैं कि कौन सी recruitment के लिए हम त्यारी करें वेट करें किसी form भरने का यह syllabus अगर एक बार आप cover कर लें आप 10 करना के exam दे सकते हैं तो यह right guidance होना बड़ा ज़रूरी है proper mentorship चाहिए अगर आप government job कम समय में लेना चाहते हैं आप सभी ध्यान रखें form सारे लगाईए जितने ज़्यादा form भरेंगे उतने ज़्यादा आपकी possibility exam qualify करने की आप भी अपनी मेहनत से dedication से exams qualify करके अपनी government job ले सकते हैं preparation point of view से अगर हम बात करें तो अगर आप proper guidance के साथ त्यारी करना चाहते हैं join career success institute opposite science college के नालवर्ड जमू fresh batch की details मैंने आपको दे दी हैं Monday से आप admission स्टार्ट कर सकते हैं ने batch में timing 9 बजे का भी available है 12 बजे का भी और नया batch भी start हो रहा है 6 जुलाई से तो आप सब के लिए इसमें facilities हैं best study material आपको मिलेगा test series एक सार तक का पढ़ने का मोका क्योंकि ये form हर साल निकलते हैं online support आपको मिलता है ये सारी चीज़े फिर आप कोशिश करें मेहनत के साथ इन सभी चीज़ों का फाइदा उठाएं और अपना exam qualify करें calling number आपके सामने लि